हेलो दोस्तो साइन्स शौप में आपका स्वागत है आज मैं आपके सामने एडी करंट का एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट लेके आया हूँ यह टोई भी है आप हमसे इसे खरीद भी सकते हैं तो एडी करंट होता क्या है देखिए आप सबको पता है कि जब भी किसी मैगनेट को आप कोपर से प्लास्टिक से या फिर ऐलिम्यूनियम से चिपकाने की कोशिश करेंगे तो वो नहीं चिपकता पर जब आप लोहे के पास ले जाएंगे इसे यह मैगनेट है नियोडाई में मैगनेट इसका नाम है तो यह चिपक जाएगा नेच्रॉल ऐसा भी को मालूम है पर एक एडी करंट होता है आपने पड़ा होगा काफी इसको देखा भी होगा स्कूल टाइम में क्या भी होगा अभी मैं आपको एक लाइव एक्सपेरिमेंट करके दिखाऊंगा जिसमें आपको ऐसा दिखाई पड़ेगा कि जो मैगनेट है जब आप इसको copper pipe में से गुजारेंगे तो यह levitate होगा ऐसा feel होगा कि यह चिपकने की कोशिश कर रहा है pipe के अंदर या फिर copper ने इसकी speed कम करती है पर सेम चीज जब आप plastic के साथ करेंगे तो वो नहीं होगा plastic में से जब आप इस magnet को गुजारेंगे तो magnet नीचे गिरने की speed ज़्यादा होगी और जब copper में से आप गुजारेंगे तो speed बहुत ही कम होगी देखिए कैसे होता है यह देखिए अभी मैं इस magnet को इस copper pipe के अंदर डालूँआ तो आपको इसकी speed कम दिखाई देगी ऐसा लगेगा जैसे यह इस pipe के अंदर जूल रहा है लटक क्या है बिलकुल अराम से निच जाये गई है देख रहा है कितनी कम speed इसकी हो गई है छोटा सा pipe है तीन इंच का और सेम चीज जब आप एक प्लास्टिक के pipe में करेंगे तो यह काफी तेजी से होगी देखे कितनी speed इसकी डालती है एक दम से निचे जा रहा है पर जब आप इसको copper pipe में डालेंगे तो बिलकुल अराम से speed कम हो जाएगी इसकी वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत धन्यवाद हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को शेयर करें लाइक करें और कमेंट करके बताएं आपको ये वीडियो कैसा लगा धन्यवाद दोस्तो